हम देते हैं हमारे देश में किसी न किसी कारण से अधिकारों पर ठीक केंद्री तरही सारी बाते हैं हर कोई अधिकारों से जूड़ता रहा अधिकारों की चिंता करता रहा ये एक ऐसा आउसर है कि हम देश को पराडिम सिर्थ करके अधिकार से कर्टबियों की तरफ ले शले और जन प्रतिनीदी का भी ये काम है जन चेतना जगाना जन प्रतिनीदी का काम है कि ऐसे समय नेतुर तो करना है और ये भी शह ऐसा नहीं कि मैं कह रहा हूं हम में से हर किसे ने सुना भी है कि कर्टब ये की क्या ताकत होती है मात्मा गांजी कहां करते थे एवरी राइट करीज विद्धिते कॉर्स्पांडिंग जूटी लोईया जी कहते थे कर्टब ये निभाते समय नफानुक्षान नहीं देखा जाता हो सकता है इसके कारण भी सब लोगों के राइट पर आने के लिए अच्छा रहेगा बहुत पुरानी बात है जो कोट है दुनिया को भारत की एक बड़ी सीख ये है कि हाँ सबसे पहले कर्टब्य आते हैं और इनी कर्टब्यों से अधिकार निकलते हैं आज के आधुनिक भोतिकवादी विश्व में जहां हर तरफ तकराव दिखाई पड़ते हैं वहां हर कोई अपने अधिकारों और सुविधा की बात करता है शायद ही कोई कर्टब्यों की बात करता हो यही तकराव की बज़र है यह बात्वित्ता है कि अधिकारों और सुविधाओं के लिए ही हम लड़ाई लड़ते हैं लेकिन ऐसा करने में हम अगर करतब्यों को भूल जाएं तो यह अधिकार और सुविधाएं भी हमारे पास नहीं रह पाएएं मैं समझता हूँ यह साफ साफ दर्शन है हम लोगों का दाई तो बनता है कि जिस महापुरुस ने यह बात कही है उसके बाद उसको बुला दिया गया उस महापुरुस का पुन्यस्बरन करते हुए हम इस बात को आगे ले जा सकते हैं क्या और वो महापुरुस थे जिनों ने कहा था 14 जुलाई 1951 जब चुनाव से पहले कॉंग्रेस का पहला मैनिफेस्टो गोशित हो रहा था उस गोशा के समय यह पेरग्राफ पंडित नहरुजी ने बोला था मैं समझता हूँ पंडित नहरुजी ने जो सपना देश को कर्तबे के रहा पे ले जाने के लिए पंडित जी की उसी इच्छा को समझ करके हम आगे बढ़ सकते हैं क्या हम सम मिल करके तई करें और हम आगे चलने का प्रयास करें